तो सबसे पहले हम लोग इस इनमें आए हुए सभी शब्दों के सरल अर्थ को जान लेते हैं और जब इनके सरल अर्थ हमको पता हो जाएंगे तो हम व्याख्या आसानी से कर ले जाएंगे। तो चलिए, ज्ञान प्रकाश्या, ज्ञान प्रकाश्या का अर्थ है ज्ञान रूपी प्रकाश, ज्ञान रूपी प्रकाश। गुर, गुरु का मतलब होता है गुरु जो आपको शिक्षा देते हैं, गुरु। मिल्या मतलब मिलना, मिलना। सो माने यह, जिनी माने मत, बीसर जाए मतलब भूल जाना या विस्मृत करना। बीसर जाए, आप कहते हैं ना कि बिसरा मत, तो वही है बीसर जाए मतलब भूलना मत। जब वही रहेगा। गोविंद माने ईश्वर या भगवान। कृपा माने अनुकंपा होता है वैसे तो, लेकिन मुझे लग रहा है कि व्याख्या में हम लोग कृपा शब्द ही रखें, आ, ये ज़्यादा सरल रहेगा। वैसे कृपा माने अनुकंपा होता है। करी मतलब किया, तब वही रहेगा। गुरु वही रहेगा। मिलिया आए मतलब मिल गए, मिले या मिल गए, ठीक है। सभी कठिन शब्द हो गए। चलिए अब इसकी व्याख्या हम लोग करनी है। हम लोग व्याख्या करें उसके पहले थोड़ा सा संदर्भ और प्रसंग की बात कर लें, क्योंकि परीक्षा में हमको संदर्भ और प्रसंग भी लिखना होता है। तो यदि संदर्भ की बात करें तो जब मैंने आपको पहला भाग बताया था इसका दोहे का, तो वहाँ पे मैंने आपको संदर्भ भी बताया है। तो वो संदर्भ साखी के जितने भी दोहे हैं उनके लिए वही संदर्भ होगा। तो आप पहले भाग से देख लीजिए। प्रसंग बार बार बदलता है, जैसे ही ये पद्यांश बदलते हैं प्रसंग बदल जाता है। तो चलिए हम लोग प्रसंग लिख लेते हैं। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और डैश डालकर लिखेंगे, प्रस्तुत दोहे में, प्रस्तुत दोहे में कबीर दास जी ने बताया है कि सदगुरु की प्राप्ति से ही, सदगुरु की कृपा से ही, सदगुरु की कृपा से ही ज्ञान की प्राप्ति होती है, और जब ईश्वर की अनुकंपा होती है तभी सदगुरु की प्राप्ति होती है, और आपका प्रसंग पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात करते हैं। तो आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और पहले थोड़ा सा अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे। प्रस्तुत दोहे में कबीर दास जी कहते हैं, प्रस्तुत दोहे में कबीर दास जी कहते हैं। अब आ जाइए काव्य पर। कबीर दास जी कहते हैं, सदगुरु के मिलने पर ही, सदगुरु के गुरु मिलिया, गुरु के मिलने पर, तो आप लिखेंगे सदगुरु के मिलने पर ही ज्ञान रूपी प्रकाश की प्राप्ति होती है। सदगुरु के मिलने पर ही ज्ञान रूपी प्रकाश की प्राप्ति होती है। यह बात यह बात कभी भी मत भूल जाना, बिसर जाए भूल जाना, कभी भी मत भूल जाना। और अपने जोड़े, और जब ईश्वर ने तेरे ऊपर कृपा की, और जब ईश्वर ने तेरे ऊपर कृपा की, तब तुझे तब तुझे सदगुरु की प्राप्ति हुई। और थोड़ा सा फिर आप अपने आप से जोड़ेंगे, अर्थात कबीरदास जी कहते हैं कि सदगुरु के मिलने से ही ज्ञान की प्राप्ति होती है और ईश्वर की अनुकंपा होने पर ही सदगुरु की प्राप्ति होती है। और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी।